आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि अनुपयुक्त का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले अनुपयुक्त का अर्थ समझते हैं। अनुपयुक्त का अर्थ होता है अनुचित या जो उचित या सही नहीं हो, यानी कि कोई ऐसी चीज़ होती है जो उचित या सही नहीं होती तो उसे हम inappropriate कहते हैं या अनुचित कहते हैं, यानी कि जो appropriate ना हो। तो अनुपयुक्त का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा उपयुक्त, और उपयुक्त का अर्थ होता है जो उचित या सही हो, यानी कि इंग्लिश में आप इसे appropriate कह सकते हैं। तो आइए अब हम अनुपयुक्त और उपयुक्त को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप कह सकते हैं कि उसने जो राय दी वह अनुपयुक्त है, यानी कि वो सही नहीं है, उचित नहीं है। तो इसका उल्टा आप कह सकते हैं कि उसने जो राय दी है वह उपयुक्त है, यानी कि वो appropriate है, उचित है, सही है।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।